हेलो दोस्तों, देखो सीखो विद विके सिंह में आप सभी लोगों का स्वागत है। तो आपके लिए आज बहुत ही Hindi का बहुत ही मजेदार सा ट्रिक मैं लेके आया हूं, जिससे हम याद करेंगे भाषाओं के विकास क्रम को। 90% लोगों को यहाँ पर भाषाओं का विकास क्रम लाइन से यानी क्रम से नहीं याद है। सभी कॉम्पिटेटिव एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर आपका एग्जाम होने वाला है तो एक नंबर अगर इससे आपका आता है तो बहुत सारे बच्चे यहाँ पे नहीं कर पाएंगे और आप यहाँ से एक नंबर एक्स्ट्रा ले जाएंगे। ठीक ठीक है, तो इस ट्रिक में हम याद करेंगे बहुत ही आसानी से, आपको थोड़ा भी मेहनत करना नहीं पड़ेगा भाषाओं के विकास क्रम को। तो चलिए देखते हैं इस ट्रिक को। तो देखिए, भाषाओं के विकास क्रम में अगर हम देखें तो सबसे पहले कौन सी भाषा थी? देव जो आपकी भाषा है वो है संस्कृत, फिर उसके बाद है पाली, फिर प्राकृत, अपभ्रंश और Hindi. लास्ट में आपका Hindi आया है। ठीक है, तो इसको हम याद करने के लिए बहुत ही आसान सी मैंने एक ट्रिक बनाई है, सांप पर आप हैं। अगर आप देखिए कोई भी व्यक्ति को देख रहे हैं, वो सांप पे खड़ा है, उसको आप बता रहे हैं सांप पर आप हैं। बहुत ही आसानी से आप याद रख सकते हैं, एक दो बार आप पढ़ेंगे आपको याद हो जाएगा। सांप पर आप हैं, तो सा से हम याद रखेंगे संस्कृत जो कि सबसे पुरानी, उसके बाद प से हम याद रखेंगे पाली, पर से हम याद रखेंगे प्राकृत, आप से हम याद रखेंगे अपभ्रंश और है से हम याद रखेंगे Hindi को। ठीक है, यही भाषाओं का विकास क्रम है। सबसे पहले संस्कृत, पाली, प्राकृत, अपभ्रंश और Hindi. ठीक है, सांप पर आप हैं, सा से संस्कृत, प से आपका पाली, पर से प्राकृत, आप से आपका अपभ्रंश और है से आप याद रखेंगे Hindi को। देखिए बहुत ही आसान से ट्रिक है, बहुत ही आसानी से आप याद रख सकते हैं। ठीक है, तो देखिए दोस्तों, बहुत ही आसान सी बहुत ही शानदार ट्रिक मैंने आप सभी लोगों के लिए बनाया भाषाओं के विकास क्रम को याद करने के लिए। तो आशा करते हैं कि आपको ये Hindi का जीएस ट्रिक पसंद आया होगा। तो वीडियो को लाइक जरूर से जरूर करें, क्योंकि आपके लाइक से हमें मोटिवेशन मिलता है। वीडियो को लाइक और कमेंट करके अपने सुझाव, सजेशन और आपको ये हमारा वीडियो कैसा लगा जरूर से जरूर बताएं। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे रेड कलर का बटन है सब्सक्राइब और बगल में एक बेल आइकन है, दोनों को प्रेस करना ना भूलें, जिससे ऐसे ही वीडियोस के अपडेट आपको मिलते रहें। जाते जाते इस वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।